नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? वापस आ जाते हैं अपने इसी चैप्टर नंबर 14 पे। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक चल रहा है। यहाँ पे बात करेंगे players in the stock exchanges. Broker क्या होता है, जॉबर क्या होता है, मार्केट मेकर क्या होता है। हालांकि Jobbers को मार्केट मेकर भी कहा जाता है, अलग अलग स्टॉक एक्सचेंज में इनके काम अलग अलग हो जाते हैं। जॉबर आपने हर्षद मेहता मूवी में भी देखा होगा, आपने ये देखा होगा कि शुरुआत में जब हर्षद मेहता ने अपना काम शुरू किया तो उसने एज अ जॉबर अपना काम शुरू किया। तो समझने की कोशिश करते हैं ब्रोकर जॉबर क्या करते हैं। वैसे ब्रोकर के बारे में आपको हल्का फुल्का पता चलता होगा। स्टॉक एक्सचेंज में कुछ रजिस्टर्ड मेंबर्स होते हैं, वो होते हैं ब्रोकर। जैसे फॉर एग्जांपल आज की डेट में बहुत बड़े बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स चल रहे हैं, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड प्लेटफॉर्म्स चल रहे हैं जो एज अ ब्रोकर काम करते हैं। आप समझिए, आपके पास एक डीमैट अकाउंट है, अब उस डीमैट अकाउंट के थ्रू आप स्टॉक एक्सचेंज पे चीजें खरीद रहे हो, नहीं खरीद रहे हो। तो मान लो आपने एसबीआई का डीमैट अकाउंट खुलवा लिया, एचडीएफसी बैंक का डीमैट अकाउंट खुलवा लिया, जेरोधा का डीमैट अकाउंट खुलवा लिया, आप कहीं से भी डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हो। बहुत सारी ऐसी कंपनीज चलती है मार्केट में। तो जब यहाँ पे आप डीमैट अकाउंट खुलवाओगे तो इनके डीमैट अकाउंट पे आप ऑनलाइन लॉगिन करके शेयर्स को खरीदोगे और बेचोगे। सिंपल है। तो ये कौन है? एसबीआई का जो डीमैट अकाउंट खोल रहे हैं और आपका ये जो जेरोधा डीमैट अकाउंट, ये ब्रोकर ही तो है, ये इंस्टीट्यूशनलाइज्ड Brokers हैं। ऑफलाइन Brokers कैसे काम करते थे कि आप घर पे बैठे हो, ओवरऑल आपने इसी, जैसे मान लो आपने जेरोधा से शेयर खरीदना है तो आपने जेरोधा में अपना जो भी पोर्टफोलियो मैनेजर उसको फोन किया कि भाई तुम एक काम करो, जियो के 50 शेयर मेरे नाम पे खरीद दो, तो उसने खरीद दिए। पहले इस प्रकार से काम चलता था। अब क्या है, अभी भी कभी-कभी कहीं-कहीं जगहों पे ऐसे काम चलता है कि आप ऑनलाइन मार्केट में रेट चेक करते रहते हो और फोन पे इंस्ट्रक्शंस देते हो कि भाई ये शेयर खरीद दो, ये शेयर बेच दो। और अगर आप एक पर्टिकुलर, कहते हैं ना कि एक डेडिकेटेड ब्रोकर की सर्विसेज को अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो ऑनलाइन भी आप ये काम कर सकते हो। ठीक है। तो ब्रोकर क्या होता है? ब्रोकर एक स्टॉक एक्सचेंज का रजिस्टर्ड मेंबर होता है जो कि अपने क्लाइंट के बिहाफ पे सिक्योरिटीज और शेयर को सेल करता है और खरीदता है, और इसके लिए वो कमीशन खाता है। तो जब भी आप कोई भी परचेज करोगे या कोई भी चीज सेल करोगे इस डीमैट अकाउंट में, तो इसके ऊपर एक छोटा सा कमीशन लगता है, point zero one percent, point zero two percent, मुझे परसेंटेज नहीं पता, आप जाके देख लेना। ये जो परसेंटेज कमीशन है इसमें से एक मेजर चंक इस ब्रोकर के पास जाता है, क्योंकि कोई ब्रोकर दान धर्म तो कर नहीं रहा है, वो ऑब्वियस ही बात है आपके बिहाफ पे चीजों को इन्वेस्ट कर रहा है, खरीद रहा है, तो कुछ तो कमीशन बीच में खाएगा। ठीक है। प्लस Brokers के कुछ एडवांस्ड काम भी होते हैं, ये कभी-कभी इन्वेस्टमेंट एडवाइस भी देते हैं और ये सबसे इंपॉर्टेंट काम है। इन्वेस्टमेंट एडवाइस देते हैं, क्लाइंट्स का पोर्टफोलियो प्लानिंग करते हैं। तो आप जैसे फॉर एग्जांपल आप एक न्यू कमर हो, लेकिन आपके पास पैसा बहुत है, मान लो कि दिल्ली दिल्ली साइड में और मुंबई साइड में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी पुरानी जमीनें हुआ करती थी, तो वो पुरानी जमीनों पर घर बना बना के किराए पे उठा उठा के वो करोड़पति हो गए, बुद्धि उनमें 5 पैसे की नहीं है।
ठीक है, तो अब उनको अपना पैसा इन्वेस्ट करना है। अब काला अक्षर भैंस बराबर समझ ही भी नहीं आ रहा कि डीमेट अकाउंट कैसे काम कर रहा है, और चाहते हैं कि भाई स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करें, बड़ा कूल है यार स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके पैसा कमाएंगे, ठीक है, पर खुद के पास दिमाग थोड़ा कम है। <laughs> मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूँ, बहुत लोगों के पास होता है, बट बहुत से ऐसे लोग होते हैं, मैं बेसिकली उनके लिए कह रहा हूँ जिनके पास बहुत सारा पैसा आ गया बट दिमाग नहीं है, बस मिल गया है खानदान में, खानदानी रईस है तो पैसा मिल गया, खुद की मेहनत जीरो है, खुद का दिमाग जीरो है। हालांकि बहुत सारे ऐसे खानदानी रईस होते हैं जिनके पास बड़ा दिमाग होता है। आप मुकेश अंबानी को देख लो, पिताजी के पास दिमाग था, बड़ा बिजनेस बनाया, उस बिजनेस को कितना बड़ा कर दिया मुकेश अंबानी में, और वहीं दूसरी तरफ अनिल अंबानी को दे दो, सब लुबा दिया। तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। कुछ लोग अपने बनाए हुए बेस को बिल्कुल ऊपर ले जाते हैं, कुछ नीचे ले जाते हैं। बहरहाल मैं थोड़ा टॉपिक से बहुत भटक गया। तो मान लो किसी के पास बहुत सारा पैसा है, उसको उस पैसे को इन्वेस्ट करने का उसके पास दिमाग नहीं है, तो वो किसी ब्रोकर को बोलेगा कि भाई मेरे नाम पे तू इन्वेस्ट कर और मेरे को पैसा कमा के दे। तो पोर्टफोलियो प्लानिंग करना, अपने क्लाइंट को एडवाइस करना कि भाई इस शेयर में पैसा डालो, इस शेयर में पैसा डालो, ये काम भी होता है आपका ब्रोकर का। ओके, और अगर प्रॉफिट हो गया तो प्रॉफिट का कुछ परसेंटेज रखेगा ब्रोकर, और जो भी सेलिंग और परचेजिंग हो रही है उस पर ब्रोकर का कमीशन तो देखो होता ही है। लॉस में ब्रोकर का कुछ नहीं है, लॉस में ब्रोकर बोलेगा जयराम जी की जॉब ना लेके, तो लॉस आपका है। तो ये हो गया आपका ब्रोकर। ब्रोकर होता है रजिस्टर्ड एक स्टॉक एक्सचेंज में। फिर इसी स्टॉक एक्सचेंज में ग्राउंड लेवल पे कुछ लोग काम करते हैं जिनको बोला जाता है जॉबर। जॉबर का काम अब ऑनलाइन दुनिया में थोड़ा कम हो गया है। पहले जब स्टॉक्स की ट्रेडिंग मैनुअली हुआ करती थी, ऑनलाइन नहीं हुआ करती थी, तब जॉबर एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन हुआ करता था। आज भी जॉबर इंपॉर्टेंट है, बट काम उसका काफी कम हो गया है क्योंकि ज्यादातर चीजें ऑनलाइन हो गई हैं। तो एक ब्रोकर का ब्रोकर होता है जॉबर, एक ब्रोकर का ब्रोकर है। अभी ब्रोकर का ब्रोकर है तो जॉबर किसके टच में होगा? ब्रोकर के टच में होगा, पब्लिक के टच में नहीं होगा। पब्लिक के टच में कौन होगा? ब्रोकर। बट ब्रोकर का ब्रोकर है जॉबर, तो जॉबर ब्रोकर के टच में होगा। तो समझिए, ये है आपका स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज के फ्लोर पे आपका काम हो रहा है। फ्लोर पे शेयर्स की खरीदारी और बेचना कौन कर रहा है? जॉबर कर रहा है। ठीक है, जॉबर को इंस्ट्रक्शंस कौन दे रहा है? जॉबर को इंस्ट्रक्शंस दे रहा है ब्रोकर। ठीक है भाई, तो ब्रोकर जॉबर को इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि मेरे बिहाफ पे स्टॉक एक्सचेंज की अथॉरिटीज को बोल दे कि हाँ भाई इतने शेयर मेरे, इतने शेयर तेरे। ब्रोकर को इंस्ट्रक्शंस कौन दे रहा है? कंज्यूमर, यानी मेरे और आपके जैसे लोग, पब्लिक। तो हम लोग क्या करते हैं, हम अपने ब्रोकर को फोन करते हैं। तो मान लो हमने ज़ेरोधा में ट्रेडिंग अकाउंट लिया है, तो हम अपने ब्रोकर को फोन करेंगे कि भाई इस पर्टिकुलर चीज के हमको इतने शेयर चाहिए। ठीक है, ब्रोकर बोलेगा अच्छा। ब्रोकर ये डील किससे करवाएगा? ब्रोकर जॉबर से करवाएगा। डेली के बेसिस पे जो आपका ब्रोकर है उसके बहुत सारे आप कह सकते हो कि शेयर्स ट्रेड करते हैं, किस पे? At the floor of the Bombay stock exchange कह लो या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कह लो, दुनिया में जहां जहां पे भी है।
तो कंज्यूमर यानी कि हम लोग जो पब्लिक हैं, जो ग्राउंड लेवल पे चीजों को खरीद बेच रहे हैं, हम इंस्ट्रक्शंस देते हैं ब्रोकर को। तो हमारे लिए हमारा बिचौलिया कौन है? ब्रोकर। लेकिन ब्रोकर का बिचौलिया कौन है on the floor of the house? उसको आप बोलते हो जॉबर। तो ब्रोकर का काम on the floor of the house कौन करता है स्टॉक एक्सचेंज में? वो करता है आपका जॉबर। ये होता है आपका जॉबर, ठीक है भाई। और पहले इन Jobbers का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता था, जैसे कि मैंने आपको बताया, क्योंकि पहले स्टॉक एक्सचेंज की अथॉरिटीज को यही जॉबर जाके बताता था कि भाई इस ब्रोकर के बिहाफ पे इतने शेयर खरीद गए, इतने शेयर बेचे गए, और पैसों का सेटलमेंट यही करता था। लेकिन अब तो हर चीज़ ऑनलाइन हो गई है, तो ज़्यादा चीज़ें ऑनलाइन होती है, बस ये जॉबर ग्राउंड लेवल पे चीज़ों को मैनेज करता है। इंडिया में खासकर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में इसको तरवनी वाला भी बोला जाता है, इस जॉबर को, ठीक है। तो ये चीज हो गई आपकी। तो jobber is located at the particular trading post on the floor of the stock exchange and does buys and selling for small price differences. तो छोटे छोटे प्राइस डिफरेंसेस के लिए ये जॉबर आपकी बाइंग और सेलिंग करता है और स्प्रेड का फायदा उठाया जाता है। स्प्रेड क्या होता है? Spread is the difference between buying and selling price. Buying and selling price का डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपने खरीदा पांच रुपए पे और बेचा चार रुपए पे तो आपको एक रुपए का नुकसान हो गया। वहीं पे अगर आपने बेचा चार रुपए पे, खरीदा था पांच रुपए पे, वही मतलब सॉरी उल्टा कर लीजिए कि आपने खरीदा पांच रुपए पे, बेचा चार रुपए पे नुकसान, आपने बेचा पांच रुपए पे, खरीदा चार रुपए पे, तो एक रुपए का फायदा। तो ये जो बाइंग और सेलिंग प्राइस के बीच का डिफरेंस होता है, इसको आप बोलते हो स्प्रेड। इसी जॉबर को लंदन स्टॉक एक्सचेंज में मार्केट मेकर कहा जाता है, इसको न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में स्पेशलिस्ट कहा जाता है। अब आपको इतना ही जानना जरूरी है, इसके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग सेबी की, securities and exchange board of India की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। देखिए, इंडियन स्टॉक मार्केट का रेगुलेटर है आपका SEBI, security and exchange board of India. इसको बनाया कब गया था? तो इसको बनाया गया था 1992 में। जब securities and exchange board of India को 1992 में बनाया गया था, तब इसको बनाया गया था as a non statutory body. Okay, अच्छा एक चीज, फर्स्ट ऑफ ऑल ये 1992 में इसका एक्ट आया था, ध्यान से सुनिएगा। जब बन-, इसको बनाया गया था 12 अप्रैल 1988 को एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू, एक एग्जीक्यूटिव गवर्नमेंट रेजोल्यूशन के थ्रू। तो शुरुआत में तो बना नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी की तरह, लेकिन जस्ट 4 साल बाद एक सेबी एक्ट पास किया गया, security and exchange board of India act pass किया गया, और उसके लिए, उसके थ्रू अब जो सेबी बना है वो स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो अभी के लिए जो सेबी है वो स्टैट्यूटरी बॉडी है, लेकिन ओरिजिनली जब इसको 1988 में बनाया गया था तब एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी थी। हालांकि कोई इतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है नहीं। इसका हेड ऑफिस आपका मुंबई में है। इसका इनिशियल पेड अप कैपिटल था 50 करोड़। इसके प्रमोटर्स थे आईडीबीआई, आईएफसीआई और आईसीआईसीआई। ये डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे। डीएफआईज क्या होते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं, मैं आपको पहले बता चुका हूं। पेड अप कैपिटल क्या होता है यह थोड़ी देर में आने वाला है, ठंड रखिए।
तब अगर आप सेबी की बोर्ड की बात करोगे तो इसमें नौ मेंबर्स होते हैं, एक चेयरमैन होता है। अच्छा, चेयरमैन अलग होता है, नौ मेंबर्स होते हैं इसके और चेयरमैन इसका अलग है। सेबी के नौ मेंबर्स में से एक मेंबर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का होगा, एक मिनिस्टर मिनिस्ट्री ऑफ लॉ का होगा, एक आरबीआई से होगा, ठीक है ना। दो अदर मेंबर्स होंगे जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी और चार फुल टाइम मेंबर्स होंगे जिसमें चेयरमैन भी अपॉइंट होता है। तो टोटल दस मेंबर्स यहाँ पे होते हुए आपको नजर आए। काम क्या है सेबी का? तो सेबी एक्ट 1992 के अंदर securities and exchange board of India का काम देकर रखा है। काम है registering in the stock exchanges, merchant banks को रजिस्टर करना, म्यूचुअल फंड्स को, अंडरराइटर्स को, रजिस्ट्रार टू द इश्यूज को, broker, sub broker, transfer agents, इन सबको रेगुलेट करना, उनके काम को ठीक तरीके से देखना, ये सब आपका सेबी का काम होता है। फिर सेबी का काम होता है बहुत सारी फीस और अदर चार्जेस को लगाना। देखिए क्या लिखा हुआ है, as one percent of the issue amount of every company issuing shares are kept with it as a caution money in the concerned stock exchange where the company is listed. इसका क्या मतलब हो गया? देखिए सेबी कुछ फीस और चार्जेस को अपने पास किसी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए मेंटेन करके रखता है। क्या मतलब हुआ? मान लो रिलायंस ने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे अपने शेयर्स लिस्ट किए, तो जो भी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग हुई उसमें जो भी इशू प्राइस था, ओवरऑल मान लो कि 100 करोड़ के रिलायंस के शेयर बिक गए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे शुरुआत में, तो इस 100 करोड़ का एक परसेंट, एक करोड़ साइड में रख देगा सेबी उठा के। तो अगर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे 100 करोड़ के शेयर बिक रहे हैं रिलायंस के शुरुआत में लिस्ट करते वक्त, तो एक करोड़ उठा के सेबी साइड में रख देगा। क्यों? क्योंकि कल की डेट में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में अगर रिलायंस कुछ भी उल्टा सुल्टा करता है, उसकी कंपनी में कुछ भी गड़बड़ गोल घोटाला करता है, तो इस करोड़ में से पैसा काट लेगा सेबी। तो सारी कंपनियों को पता होता है कि इनका थोड़ा पैसा साइड में सेबी के पास रखा है, अगर हम गड़बड़ करेंगे तो सेबी हमारे पैसे काट लेगा। फिर इन्वेस्टर एजुकेशन को प्रमोट करना काम है सेबी का, समय समय पे इंस्पेक्शन करवाना, ऑडिट करवाना स्टॉक exchanges का, उनकी इंटरमीडिएट्स का, ये भी काम है सेबी का। बहुत सारे और इसके काम है, वो सब सेबी एक्ट में डिटेल में लिखे हुए, उतना डिटेल में आपको घुसने की जरूरत नहीं है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं commoditytrading की। जैसे स्टॉक्स की ट्रेडिंग होती है ना, शेयर्स की, सिक्योरिटीज की, डिबेंचर्स की, बॉन्ड्स की, वैसे कमोडिटी की भी ट्रेडिंग होती है स्टॉक मार्केट्स में। जी हाँ, कमोडिटीज भी बेचे जाते हैं स्टॉक मार्केट में। हाँ, आप कह सकते हो कि कमोडिटीज के कुछ और exchanges भी हैं। कमोडिटी मार्केट्स बहुत से काम करते हैं इंडिया में। अगर आप देखोगे तो 91 कमोडिटीज को नोटिफाई करके रखा गया है इंडिया में फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए एज ऑफ अप्रैल 2019। और ओवरऑल आप देखोगे कि इसके लिए 21 नेशनल और रीजनल commodity exchanges काम कर रहे हैं। जो 6 नेशनल एक्सचेंज है आपके commodity exchange trading के लिए, वो है national commodity and derivative exchange NCDEX, national multi commodity exchange NMCE, multi commodity exchange MCX, Indian commodity exchange ICEX, ACE derivatives and commodity exchange ACE, universal commodity exchange UCE। अगर आप इन commodity exchanges के नाम रेगुलरली पढ़ना चाहते हो ना न्यूज़पेपर में, तो फाइनेंशियल टाइम्स पढ़ा करो। फाइनेंशियल टाइम्स में इन कमोडिटीज के, मतलब इन कमोडिटी के जो exchanges के नाम है वो अक्सर कर छपा करते हैं। Got it? अब हम लोग बात करते हैं commoditytrading के बारे में। वैसे तो commoditytrading के बारे में मैंने आज के करंट अफेयर्स डिस्कशन में आपसे बात की है।
हालांकि करंट अफेयर्स का वो नहीं देना चाहिए मुझे, क्योंकि ओवरऑल हो सकता है कि लोग मेरे वीडियो बनाने के दो तीन साल बाद देख रहे हो, तो आप समझिए कमोडिटी क्या होती है। फिजिकल गुड्स होते हैं। तो मक्का एक कमोडिटी है, चांदी एक कमोडिटी है, सोना एक कमोडिटी है, क्रूड ऑयल एक कमोडिटी है, गेहूं एक कमोडिटी है, चावल एक कमोडिटी है, एडिबल ऑयल एक कमोडिटी है, समझ गए, मेटल एक, एक कमोडिटी है। तो ये सब अलग अलग कमोडिटीज हैं और इन कमोडिटीज को भी खरीदा बेचा जाता है कमोडिटी exchanges पे। अब आप बोलोगे कि भाई कमोडिटी exchanges पे आप कमोडिटी क्यों बेच रहे हो? देखिए स्टॉक्स में क्या स्टॉक बेचे खरीदे, कमोडिटी में बहुत सारी ट्रेडिंग होती है और उस ट्रेडिंग की कुछ वजहें हैं। आपको पता है कि हमारे देश में जो एग्रीकल्चरल सेक्टर है वो बहुत हैफजर्ड है। आज मान लो चीनी का दाम चल रहा है पच्चीस रुपए किलो, कल की डेट में अगर सप्लाई शॉर्टेज हो गई तो चीनी का दाम पैंतीस रुपए किलो हो सकता है, या हो सकता है कि चीनी का दाम चल रहा है पच्चीस रुपए किलो, एकदम से गिर के तेरह रुपए किलो पहुंच जाए अगर मार्केट में चीनी जरूरत से ज्यादा अवेलेबल हो जाए। तो बहुत फ्लक्चुएशंस देखने को मिलता है हमें एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में, साथ साथ मेटल्स में, एडिबल ऑयल्स में, अलग अलग प्रकार के जितने भी प्रोडक्ट्स हमारे मार्केट में बिक रहे हैं वो ग्लोबलाइजेशन से अफेक्टेड हैं, इंटरनेशनल प्राइसेस से अफेक्टेड हैं, तो चीजों के दाम में उतार चढ़ाव आता रहता है। तो इस प्राइस शॉक्स के अगेंस्ट commoditytrading की जाती है। commoditytrading में प्राइस शॉक्स को हटाने की कोशिश की जाती है। तो commoditytrading में क्या होगा कि मान लीजिए अभी चल रहा है जनवरी, ठीक है ना, जनवरी चल रहा है, लेकिन अब कोई एक फार्मर है, मान लो आपको पता है रबी की खेती होती, खरीफ की खेती होती है इंडिया के अंदर, तो रबी की सोइंग से पहले किसी फार्मर को यह नहीं पता है कि मान लो अगर वो गेहूं उगाता है तो वो गेहूं कितने दाम पे बिकेगा, या मान लो वो ऑयल सीड उगाता है तो वो ऑयल सीड कितने दाम पे बिकेगा। तो यहां पे फार्मर के लिए बेस्ट ऑप्शन है commoditytrading. commoditytrading के कमोडिटी एक्सचेंज में अगर कोई बड़ा फार्मर अपने आप को रजिस्टर करवा लेता है तो वहां पे अगर वो ऑयल सीड मान लो उगा रहा है तो ऑयल सीड का जो ट्रेडर होगा, जो बायर होगा, वो इस फार्मर के पास आएगा और फार्मर से आके बोलेगा कि ठीक है भाई, जब खरीफ सीजन की या फिर रबी सीजन की हार्वेस्टिंग होगी तब तुम इतना मुझे ऑयल सीड बेच देना, समझ गए। तो जिस भी सीजन में ओवरऑल क्रॉप उगाया जा रहा है उस सीजन के एंड के बाद के लिए एक कमोडिटी फ्यूचर यहां पे साइन हो रहा है। ट्रेडर फार्मर से बोल रहा है कि तुम मुझे इतना क्वांटिटी ये धान बेच देना, किसान बोला ठीक है मैं तुमको इतना क्वांटिटी ये धान बेचूंगा, और ऑब्वियस सी बात है इस commoditytrading में दाम भी फिक्स किया जाएगा। मतलब समझिए अभी उस पर्टिकुलर क्रॉपिंग सीजन की सोइंग भी शुरू नहीं हुई है, सीड्स को डाला भी नहीं गया है, इनिशियल इरिगेशन भी शुरू नहीं करने किया गया है, और आगे के commoditytrading के दामों को फिक्स किया जा रहा है और अमाउंट ऑफ क्वांटिटी जो कि डिलीवर करनी है उसको फिक्स किया जा रहा है। तो यहां पे प्लेयर्स कितने नजर आ रहे हैं?
एक प्लेयर नजर आ रहा है आपको फार्मर, एक प्लेयर नजर आ रहा है आपको ट्रेडर, ठीक है ना। और इन दोनों के बीच में एक कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट साइन हो रहा है और इस कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट में किसी फ्यूचर डेट पे ट्रेडर फार्मर को बोल रहा है कि तुम मुझे इतने टन धान बेच देना। फार्मर बोला ठीक है इतने टन धान दूंगा, मतलब धान दूंगा पर इतना रुपया लूंगा। तो रुपया तय हो गया। ओवरऑल उस पर्टिकुलर कमोडिटी को फ्यूचर में कितने रुपए में बेचना है ये चीज तय हो गई। तो अब फार्मर के दिमाग में डाउट नहीं है, क्योंकि फार्मर के दिमाग पे एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है कमोडिटी का, जिसके बेसिस पे फार्मर इस बात को तय कर सकता है कि हाँ भाई मैं अगर इतनी पैदावार करता हूं तो इतनी पैदावार को मैं इतने रुपए पे तो बेच ही दूंगा। तो फार्मर भी खुश, ट्रेडर भी खुश। क्यों खुश है दोनों यहाँ पे? वो खुश इसलिए हैं क्योंकि फार्मर को लगेगा ना कि मान लो मैंने कोई धान उगाई और आगे आने वाले समय में, बेचने वाले समय में जब तक मैंने हार्वेस्टिंग की उस धान के दाम नीचे गिर गए तो मैं बेच ही नहीं पाऊंगा। आज मैंने इनपुट ज्यादा लगा लिया, कल मार्केट फोर्सेस की वजह से उसी धान के दाम अगर नीचे गिर जाते हैं मेरा तो पैसा डूब जाएगा। तो फार्मर इस डर से कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगा। ट्रेडर इस डर से साइन करेगा कि कहीं उस समय पे इस धान के दाम और ज्यादा ना बढ़ जाएं, तो और ज्यादा भी बढ़ जाएंगे तो भी फार्मर से तो उसी दाम पे दाम ये धान लेगा ट्रेडर जिस दाम पे कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट में बातचीत हुई है। तो दोनों लोग अपने रिस्क को यहाँ पे हेज कर रहे हैं। तो पॉइंट समझ गए आपको, फार्मर और ट्रेडर, फार्मर और ट्रेडर। फार्मर को फ्यूचर में अपना धान इतने दाम पे बेचना है, ट्रेडर को फ्यूचर में ये धान इतने दाम पे खरीदना है। दोनों ने एक कॉमन धान के दाम को डिसाइड किया और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया। अब फ्यूचर में परेशानी कब होती है? परेशानी तब होती है कि मान लो फार्मर बेच रहा था ऑयल सीड, ऑयल सीड का दाम तय किया दस रुपया, बट मार्केट में दाम हो गया चौदह रुपया, तो फार्मर की जलने लगेगी। फार्मर बोलेगा यार यहाँ तो दस रुपए में बेचने पड़ रहे हैं, ये तो मार्केट में चौदह रुपए का बिक रहा है, मार्केट में बेचता तो मुझे चौदह रुपए मिलते, तो इसमें फार्मर की जलने लगेगी। मान लो ये ऑयल सीड दस रुपए की बजाय आठ रुपए में आ रही है, तो ट्रेडर की जलने लगेगी। ट्रेडर बोलेगा यार मैं तो दस रुपए में खरीद रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से, अगर मार्केट से सीधे सीधे खरीदता तो आठ ही रुपए में मिल जाती। ठीक है, तो ये यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं, मतलब जिस पार्टी को नुकसान होता है उस पार्टी की जलने लगती है। ऐसे जो ट्रांजैक्शंस होते हैं ना, इनको आप बोलते हो commodity futures. एग्रीकल्चरल कमोडिटी में ये commodityfutures एक मेजर रोल प्ले करते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि केवल एग्रीकल्चर में ही ये commodityfutures इस्तेमाल होते हैं। मेटल की बात कर लीजिए, गोल्ड की बात कर लीजिए, सिल्वर की बात कर लीजिए, हर जगह पे ये commodityfutures को इस्तेमाल किया जाता है। मतलब फ्यूचर के एक समय में चीजों को कितने दाम पे बेचना है, इस चीज को डिसाइड करना। Got it? तो I hope ये commodityfutures और एग्रीकल्चर में तो इसका एक खासा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि एग्रीकल्चर में क्रॉप फेलियर हो सकता है, बैड वेदर हो सकता है, डिमांड सप्लाई का इंबैलेंस हो सकता है, दाम ऊपर नीचे दोनों हो सकते हैं। ज्यादातर केसेस में दाम निगेटिव ही जाते हैं, नीचे ही गिरते हैं, तो फार्मर्स अपने रिस्क को ज्यादा हेज करते हैं और ट्रेडर को भी अगर ठीक ठाक डील मिल गई तो वो ओवरऑल commodityfutures साइन कर लेते हैं।
तब यहाँ पे एक इंश्योरेंस एलिमेंट भी होता है। ओके, इंश्योरेंस एलिमेंट क्या होता है? मान लो फार्मर और ट्रेडर के बीच में एग्रीमेंट हुआ। ओके, फार्मर ने क्रॉप उगाया लेकिन ड्रॉट के चलते क्रॉप तबाह हो गई, पानी नहीं बरसा, फेमिन आ गई, कोई पेस्ट अटैक हो गया, तो फार्मर की क्रॉप तबाह हो गई। तो यहाँ पे अपने लॉसेस को हेज करने के लिए फार्मर एक इंश्योरेंस सर्विस भी लेता है। ओके, यहाँ पे अपने प्रॉफ मतलब लॉसेस को हेज करने के लिए फार्मर एक इंश्योरेंस सर्विस भी लेता है कि कल की डेट में फार्मर भाई अपने जो भी उसके कमिटमेंट्स थे कि इतना धान दूंगा, इतने पैसे लूंगा, तो वो मान लो धान नहीं दे पाया, तो कॉन्ट्रैक्ट टूट गया कमोडिटी फ्यूचर का। तो कॉन्ट्रैक्ट टूट गया और मार्केट में दाम ज्यादा है तो ट्रेडर चिल्लाने नहीं लगेगा फार्मर के ऊपर कि भाई मेरे को तो मेरा पैसा दो, मैं नहीं जानता। तो उस केस में फार्मर एक इंश्योरेंस लेता है, वो इंश्योरेंस एजेंसी जितना भी ट्रेडर का नुकसान हुआ होता है पैसा ट्रेडर को दे देती है। उसी प्रकार से एक ट्रेडर इन मतलब एक इंश्योरेंस ट्रेडर के पास भी अवेलेबल होता है। तो कल की डेट में मान लो ट्रेडर को दस रुपए पे ऑयल सीड्स खरीदने थे, बट मार्केट में दाम ऑयल सीड्स का चल रहा है आठ रुपए, तो ट्रेडर बोलेगा यार मेरे को नहीं खरीदने इस फार्मर से, तो मार्केट से आठ रुपए में खरीदूंगा। और इस चीज के लिए इस ट्रेडर ने भी एक इंश्योरेंस ले रखा है। तो फिर इस इंश्योरेंस कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाएगी कि फार्मर का धान एटलीस्ट दस रुपए पे बिके और ट्रेडर यहां पे इंश्योरेंस कंपनी को अपना प्रीमियम दे के निकल लेगा और फार्मर को फिर दस रुपए पे धान की दाम प्रोवाइड करना, ये इस इंश्योरेंस कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाएगी। तो कमोडिटी मार्केट्स में जो भी दो प्लेयर्स हैं उन दो प्लेयर्स के लिए इंश्योरेंस फैसिलिटी भी अवेलेबल होती है। तो कल की डेट में फार्मर को नुकसान हो जाता है तो भी उसके पास इंश्योरेंस अवेलेबल है, और कल की डेट में फार्मर्स ने ऑयल सीड्स दस रुपए में बेचने को बोला है और मार्केट में चौदह रुपए के बिक रहे हैं, तो भी यहाँ पे फार्मर के पास इंश्योरेंस अवेलेबल होगा कि वो इंश्योरेंस कंपनी को बोल देगा भाई मैं तो चौदह वाले ही बेचूंगा, मैं अपने इस कॉन्ट्रैक्ट को ऑनर नहीं कर रहा। तो उस केस में इंश्योरेंस जो भी ट्रेडर को नुकसान हो रहा है उस बेसिस पे ट्रेडर को पैसा दे देगा। Same goes for trader, trader ने भी इंश्योरेंस ले रखा है, ट्रेडर को लगता है कि दस रुपए की चीज मार्केट में आठ रुपए की मिल रही है तो मैं दस की क्यों खरीदूं, तो उस केस में ट्रेडर प्रीमियम दे देगा किसी इंश्योरेंस को, और फिर इंश्योरेंस कंपनी वाले की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी फार्मर्स के धानों को खरीदना दस रुपए पे। समझ गए? तो ये होता है आपका commoditytrading का कंसेप्ट, commodityfutures का कंसेप्ट। ठीक है भाई, हल्का फुल्की चीजें आपको क्लियर हो गई, मतलब मैंने बेसिक में चीजें समझाने की कोशिश की। अब एक चीज बताई गई यहाँ पे इंप्रूवमेंट इन वेयर हाउसिंग, ये क्या कंसेप्ट है? चलिए वेयर हाउसिंग हम अगली वीडियो में बात करते हैं। आई होप अब तक आपको यहाँ पे चीजें समझ में आ रही हो। Thank you so much for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए, हो सके तो चैनल का मेंबर बन के हेल्प करें। इस प्रकार की वीडियोस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही हैं। चीज़ों को मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। नहीं समझ में आ रही तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको नहीं समझ में आ रही, तो मैं उसको फ्यूचर वीडियोस में एड्रेस करने की कोशिश करूंगा समझाते वक्त। और चैनल पे अगर क्या नाम से सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए, ज्वाइन कर सकते हैं जरूर ज्वाइन करिए। हर चीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, इंस्टाग्राम पे चाहें तो फॉलो कर सकते हैं।